तो चलिए, स्वागत है आप सभी आंगनवाड़ी वर्कर्स का poshan tracker App की एक नई वीडियो में। तो आइए, आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि poshan tracker App में आखिरी सप्ताह में आप लोगों के लिए पांच ऐसे महत्वपूर्ण काम जिसको आंगनवाड़ी सेविकाओं को कंप्लीट करना काफ़ी ज़रूरी होता है। जैसे कि हम सभी लोग poshan tracker App पे डेली कुछ ना कुछ वर्क करते ही रहते हैं। तो आइए इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो पाँच ऐसे महत्वपूर्ण काम हैं जो आप लोगों को कंप्लीट करने हैं वो कौन-कौन से हैं। तो वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन भी सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए चलते हैं poshan tracker App की ओर और वहीं पे आपको सारी जानकारी समझाते हैं। तो जैसा कि हमने यहाँ पे poshan tracker App को ओपन कर लिया है, ठीक है। ओपन करने के बाद यहाँ पे हम सबसे पहले मोर वाले ऑप्शन में आ जाएंगे। मोर वाले ऑप्शन में आने के बाद ये जो इवेंट वाला ऑप्शन है इस पर आप लोगों को एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे एक बार चेक कर लेना है 28 तारीख से पहले कि हमने poshan tracker App में जो vhsnd कार्यक्रम हुआ था, यानी कि जो टीकाकरण की डेट है उसको हमने डाला है या नहीं डाला है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे एक बार क्लिक कर देना है और अगर आपने नहीं डाला है तो यहाँ पे आके उसका डेट जो है वो डाल लेना है। देख सकते हैं यहाँ पे हमने 3/2/2023 को ही vhsnd कार्यक्रम का जो डेट है वो यहाँ पे डाल लिया है। तो आपको एक बार आके यहाँ पे चेक ज़रूर कर लेना है। उसके बाद इसी पेज में आप लोगों को cbe कार्यक्रम का एक ऑप्शन मिल जाता है। जैसे कि इसमें दो कार्यक्रम हम लोग ऐड करते हैं, पहला गोदभराई दिवस और दूसरा अन्नप्राशन दिवस। तो ये आपको देख लेना है कि हमने जो अपने आंगनबाड़ी केंद्र पे कार्यक्रम किया है गोदभराई दिवस और अन्नप्राशन दिवस, इसका एंट्री हमने cbe वाले ऑप्शन में किया है या नहीं किया है। अगर नहीं किए हैं तो यहाँ पे आके, अ, 7 तारीख का डेट डाल के आप यहाँ पे गोदभराई दिवस का एंट्री कर सकते हैं। और यहाँ पे 20 तारीख का, अ, इस बार जो अन्नप्राशन दिवस हुआ है उसका डेट यहाँ पे आके डाल सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोगों को ये जो ऑप्शन है उसको कंप्लीट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से हम फिर बैक आ जाते हैं। तो बैक आने के बाद आपको यहाँ पे एक डैशबोर्ड का ऑप्शन मिल जाता है। जैसे कि इस डैशबोर्ड में आके हम लोग चेक करेंगे कि जो बच्चों का growth monitoring हम लोग हर महीने करते हैं उनका growth monitoring हमने पूरा किया है या नहीं किया है, या आपने कितना परसेंट किया है वो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अगर कोई भी लाभार्थी का growth monitoring पेंडिंग है तो उसको आप लोग यहाँ पे क्लिक करके उसका जो growth monitoring है वो कंप्लीट ज़रूर कर लीजिएगा। यानी कि हम लोग का जो growth monitoring होना चाहिए वो 80% कंप्लीट होना चाहिए। इससे ऊपर भी आप लोग करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मिनिमम हम लोगों का 80% growth monitoring कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी बच्चे हैं उन सभी का growth monitoring आपको चेक कर लेना है और यहाँ पे आके उसको कंप्लीट कर लेना है।
और साथ ही साथ यहाँ पे आप लोगों को होम विजिट भी कंप्लीट करना है। जैसे कि होम विजिट जो हम लोगों को कंप्लीट करना है वो 60% आप लोगों को होम विजिट करना है। तो आप लोगों को डेली यहाँ पे होम विजिट दिया जाता है, तो डेली आप लोगों को होम विजिट कंप्लीट करते रहना है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कि यहाँ पे अभी एक विजिट यहाँ पे ड्यू दिखा रहा है, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि इस बच्चे का जो विजिट है वो यहाँ पे दिखा रहा है। तो हमें क्या करना है कि इस विजिट वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे कि हम इस विजिट वाले पे क्लिक कर देते हैं, did you visit Tanuj Kumar, यानी कि आपको यहाँ पे कंफर्मेशन के लिए हाँ पे क्लिक कर देना है। ठीक है, हाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये आपका विजिट यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा और जारी रखे पे आपको क्लिक कर देना है। यानी कहने का मतलब है कि आपको यहाँ पे जो भी ड्यू डेट में होम विजिट दिया जाता है उसको आप लोग डेली कंप्लीट करते रहिए। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे हम फिर बैक आ जाते हैं। तो बैक आने के बाद अब हम लोग चलते हैं टीएचआर वाले कैटेगरी में। जैसे कि यहाँ पे बेनिफिशरी वाले पे क्लिक करते हैं। ठीक है, यहाँ पे हम लोग जिन लाभार्थियों को टीएचआर देते हैं, अगर आप लोगों ने टीएचआर का वितरण कर लिया है तो 28 तारीख से पहले जो भी लाभार्थी हैं उनका टीएचआर का डिटेल्स यहाँ पे आके आपको फिल कर देना है। जैसे कि यहाँ पे हम क्लिक करते हैं स्तनपान कराने वाली माताओं की कैटेगरी में। ठीक है, तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे पोषण और विकास संबंधी विवरण जोड़े वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे पोषण युक्त हस्तक्षेप वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आके टीएचआर की एंट्री हम लोग कर देंगे। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे एंट्री कर देनी है। और जो भी लाभार्थियों का अभी आधार वेरीफाई पेंडिंग है वो लाभार्थियों का आधार वेरीफाई आपको यहाँ पे क्लिक करके उसको कंप्लीट कर लेना है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप लोगों को 28 तारीख से पहले जो जो भी महत्वपूर्ण काम है उसको आप लोगों को कंप्लीट कर लेना है। तो I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। अगर poshan tracker App से रिगार्डिंग कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में आके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।